दोस्तों, क्या आपको पता है कि शेरशाह मूवी जो हाल में ही रिलीज हुई है, उसमें सिद्धार्थ मल्होत्रा जिस जाबाज ऑफिसर का किरदार निभा रहे हैं वो कौन है? यदि नहीं तो चलिए बताते हैं आपको भारत के उस सपूत की कहानी जिसने अकेले ही दुश्मन के दांत खट्टे कर डाले. वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे यह अनुरोध है कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को अवश्य दबा दें. हिमाचल के पालमपुर में एक मध्यम वर्गीय परिवार में नौ सितंबर उन्नीस सौ चौहत्तर को भारत मां की एक बेटे का जन्म हुआ, जिसका नाम विक्रम बत्रा रखा गया. विक्रम की प्रारंभिक शिक्षा पालमपुर से ही हुई. कहा जाता है कि विक्रम को पढ़ाई के दौरान ही मर्चेंट नेवी के लिए हांगकांग से ऑफर आया, मगर भारत मां के इस सपूत ने अपने आकर्षक करियर के बजाय देश की सेवा को चुना. विक्रम बत्रा ने प्रारंभ में Jammu and Kashmir rifle join किया और सिर्फ चौबीस की उम्र में ही विक्रम बत्रा विक्रम बत्रा से कैप्टन विक्रम बत्रा बना दिए गए. उन्हें point four eight seven five पर कब्जे की अहम जिम्मेदारी दी गई, जिसे उन्होंने बखूबी निभाया. शुरुआती दौर में kargil के युद्ध में पाकिस्तान ने भारत पर पूरी तरह दबदबा बना लिया था. भारत पर पाकिस्तान पूरी तरह हावी हो रहा था, मगर भारत के सपूतों ने भी अभी हार कहां मानी थी. विक्रम बत्रा अब तक कमांडिंग ऑफिसर बना दिए गए थे. उनका नाम शेरशाह रखा गया था. एक रिपोर्ट के अनुसार पाकिस्तानी सेना में से एक जवान ने विक्रम के रेडियो को डिस्टर्ब कर उनसे कहा कि शेरशाह इधर मत आना वरना तुम्हारा नुकसान होगा. उस पर विक्रम बत्रा ने जवाब दिया, वहीं रहो कुत्तों, हम एक घंटे में तुम्हारे नामो निशान मिटाने आ रहे हैं. तब एक पाकिस्तानी सेना के जवान ने कहा कि अल्लाह कसम हम तुम्हें छोड़ देंगे, मगर तुम अपनी फेवरेट हीरोइन माधुरी दीक्षित को हमें दे दो. इतना कहने की ही देरी थी कि विक्रम की चाल चार गुनी हो चुकी थी. रास्ते में मिलने वाला हर पाकिस्तानी ठिकाना विक्रम की गोलियों से ध्वस्त होता जा रहा था. और जब विक्रम माधुरी दीक्षित के उस दीवाने के पास पहुंचा तो उसे करारा जवाब देते हुए कहा, माधुरी दीक्षित तो अभी शूटिंग में व्यस्त है, मगर उनकी ओर से तुम्हारे लिए ये तोहफा, और अंधाधुंध गोलियां उस दीवाने के दिल में उतार दी. अपने अंतिम सांस तक भारत के इस सपूत ने मां भारती की सेवा की, परंतु सात जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को दुश्मन से लड़ते लड़ते शहीद हुए, परंतु विक्रम बत्रा के अदम्य साहस और अथक प्रयास का ही नतीजा था कि भारत कारगिल युद्ध में विजयी हुआ. विक्रम बत्रा के अदम्य साहस के लिए उन्हें मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया. भारत माता के इस सपूत को आज स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर भारत की तमाम जनता की ओर से हम श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं. जय हिंद।